सेट हरी शंद्र की लड़की कौन है यह है रूपा अबर्दार भिलो मत इस लड़की के बाप से कह देना कि भैरो खाई के भावानी मंदिर में कल शाम तक 20 लाख रुपया पहुंचा दे करταि मुझकाूब कर दो करिक भावानी म रुपार माल इस सandy एक graffiti olduğ पुपया झेर लूगई एक ल постоянноन पे कृत ज़ Lösung ते रहए знаешь आपसित 안ी mane पया वावानी अओ प्या स्वर में गक भी violation यह थो जर्या है फड़ल कि अमने अपिक आए फुछ फुछ पाता है जोज़ा पुज़ा पुज़ा इसमेकी साफ अब नार अगर भागने की कोशिश की तो ओलियोत लिना चलनी कर दूँगा तार कर लो इन सबको मया अगर अगर चलनी की तूँ़ा अगर चलनीक तार कोशिशe्स । जचर कर दो कर दो दो दोता कि उना थाओगा है झाल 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 आज फिर मंदर गेती इसका मतलब है आज फिर उपाथ देखो गीता, डॉक्टर में कहा है कि तुम में फून की कमी है, ब्रत और उपास दिल को बंद आज ब्रत और उपास नहीं रखा मैंने, आज तो आपकर जनन दिन है जनन? कमाल, मेरा जनन दिन मुझे खुद याद नहीं रहते याद रहता है तो एक हमारी दरम पत्मी श्रीमती गीता देवी को और दूसरे हमारे चोटे भाइप पुरीव अरे कितनी लंबी उमर हमारे चोटे भाइप अरे बाभी के देवर, तुने पिसनी बार वादा किया तो नहीं अब के जोडे में आके पहुच हूएगा तो ये बाद है, मेरी शादी नहीं इसने मेरा क्या कसूर, वसे तो मने भावी से कह रखा है, काली हो, गोरी हो, दुबली हो, मोटी हो, कोई भी चलेगी, आप किसी से दि मेरी शादी करवा दो, मुझे मंजूर है, परे लिखे, दिये पासो, लड़ी अपनी पसंदो में आप लोगों को कैसे पता चला कि आज मेरा जन बने, ओ, मामा जी आप, बगवान जूट न बुलवाए भांजे, मैंने ही सब को बता जिया, लो, मुझ मिठा कर लो, लेकिन आप घर क्यों नहीं है, मामा जी, क्या बताओ भांजे, घरी ने ठंसे 10 बजा है, सोचा तुम घर मिलोगे, दफ्तर मिलोगे, इसलिए यहाँ चला, अरे बगवान जी, तुम भी मुझ मिठा कर लो, और सब दफ्तर वालों का भी मुझ मिठा कर आदो, अब के बववत दिनों के बाद चक्कर लगा है, आप आप मामा जी, हाँ भांजे, एक तन दो काज तो तो तुमने सुन सोर रुपे की तो भर की बाद थी, मामा जी, मैं भांजे ना, लें बेन बाब बेटे का, एक बार लेकर वापस दे दो, दुबारा माउने का मूरे जाता है, वैसे मैं वेवार का बरा पक्त, आप मामा जी, मामा जी, तुम्हारे पता बाबू यहां के हैज केश्यर हैं, और रोजाना लाख होगा, लेन भी करते हैं, अबे भीया, सोर रुपे तो पहले ही पताब बाबू के देने थे, अगर किसी ने उमनी पकरा जी, तो जात पोचा ही पकर दो उसका, कोई बात नहीं मामा जी, मेरी जेब में पचास रुपे पड़े हैं, ये लिजे, पचास में का पोड़ेगा, तुमारी मामी के सामने रस खुलों का डिपा रगदूगा, तो वो कंगन को भूल जाएगी, अलो, अच्छाम लाख, जावाद, ये आपके सक्या मा हैं, नहीं, ये जगत मा है, प्रताब बाबू, आज आपका जनम दिन है, आपको खुश्या मनानी चाहिए, और हम सब लोग को पाट देनी चाहिए, रे चोड़ी, आपको छुट्टी मनानी चाहिए, आज आप आपसिस में क्यों आज, जी, काफी काम है, और, जाएगे जाएगे, अपनी फैमली पर जनम दिन मराएगे, और मेरी गाली बिले जाएगे, थैंके बेरी माच, सार, मुनी जी, आप चाहिए लखेए, यह अंके लान को चाहिए, क्यों दे रहा है, थाट ले जाएगे एक फूल और एक मोती से जुथे न कोई हार, हमें बनाया इश्वर ने एक दूझे का सिंगार, इदो से शुरू हुआ, शुरू हुआ, शुरू हुआ, संसार इदो से शुरू हुआ, शुरू हुआ, शुरू हुआ, संसार इदो से शुरू हुआ, शुरू हुआ, शुरू ह 숙ce हमें बनाया इशर्ण इक दूझे का सिंगार के दो से शुरू हुआ इनोसे, शुरू हुआ, शुरू हुआ, शुरु हुआ थो स्विष्टी के आरंग में पुरुश था अकेला स्विष्टी के आरंग में पुरुश था अकेला नारी जो आई था जुड़ अमेला दोनोंने मिलकर कोई सुने पन के दिवा मैं आई शर्मिक एक दूझे का सिंगार के दोसे शुरू हुआ शुरू हुआ शुरू हुआ समसार दोसे शुरू हुआ शुरू हुआ शुरू बुरा सिंसा जीवन का बोज दोन पग है सभाल दोड़ो आखों में भी भरे है उजाले जीवन का बोज दोन पग है सभाल दोड़ो आखों में भी भरे है उजाले आम दो से भी चल जाए अपनी को बाही चाए तुमें बनाया की शर्म एक दूजे का सिंगार के दोसे शुरू हुआ शुरू हुआ शुरू हुआ शुरू हुआ सिंसा दोसे शुरू हुआ शुरू हुआ शुरू हुआ शुरू हुआ सिंसा कर दो कर दो वैसे ही सुख यार दुख की है जोड़ी वैसे ही सुख यार दुख की है जोड़ी सुख और दुख गोनुता है इस जीवन पर अभिका हमें बनाया इश्वर में एक जूजे का सिंगा कर दो से शुरू हुआ शुरू हुआ शुरू हुआ संसार दो से शुरू हुआ शुरू हुआ शुरू हुआ संसार पिदू से शुरू हुआ, शुरू हुआ, शुरू हुआ से नुसाग बहुत पैसा है, बड़े भाईया की पार? अरे बैटी, लाखो उपर में खेलता है, एक बार जाके गेट कुसी मा, चलने, सुर्ण चले, बड़े भाईया की पार, देखेंगे देखो मामा, जल्दी से लौटा देना, तुम तो जानते हो, प्रेम पूटी कौड़ी तक हाथ में नहीं देता लो भगवान छूटने बुलवाए, जब तक ये खट-खट जालू है, तुझे पैसो की क्या हुआ? नजर लगाता है अरे वाँ, दोवी रुपे, तीन रुपे निकालो पिछले दर्वाजे का माल और तीन रुपे ओ, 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 वेगु चाचा, जर्वाज अगला हो या पिछला, है तो मेरे घर का, निकाली और रुपे निकाली ये, क्योड़ी अरे मा अरे अरे रोख यो रही है, अरे बताना क्या हुआ ये क्या बतागी, तीन के भाँ के चावाज चोड़ी से दो के भाँ बेच रही थी, पगड़ी गई अरे भाँ कामेब भुन हो गई होगी, इससे चोड़ी कहा की, मैंने इसे कहा थी इसका मतलब है बेटी की चोड़ी में मा भी शामिल है हाँ, हाँ, कैसा जमना आगया, बेट का जाया, मा पर चोड़ी का इंसाम बगा रहा है जेको मा, ये नाटक छोड़ो, और सबसे पहले प्रिया को उसके सुसुनल भिच दो जिमतें जी, जिमतें जी ये बताईए, आप कर कह रहे थे पहले में चक्की से आटा पिसा के ला उसके बाद काय को चारा डाला उसके बाद दूद निकाला, तो अजन्द से घात काट के ला ये आपने आवाज दी ये बताईए, आप इस घर में कौन है ये आपका बहनों ही मुझन, आप प्रिया का पती है, इस घर का दामाद हूं और आप यहाँ आये किसे थे? आप प्रिया को घर ले जाने के लिया आयाagh था चुंके माजी मेरे कमारती होूप लेकली जाते? माजी करिए मेरे मां उसे काम करोती है तुनियमा, प्रिया की साथ उसे काम लेकिए, वो तुम्हे अच्छा नहीं लगता, और तुम अपने दामा से काम करवाकिए, वो तुम्हे अच्छा लगता है कर देन निकलने से पहले आप प्रिया को साथ लेकर चलते बनिये, नहीं तो मैं आप दुनों की गट्री बांद कर आपकी मा के बस फेकाऊंगा, कहिए जल्डी चलो न, अब जल्डी से सामन रख दो, अगर प्रियम आगया तो हम सब के सब यहीं रह जाएंगे माजी, आप भी चल रहे हमारे खाएंगे नहीं, नहीं, हम सुटाप के हाँ जाएंगे आच्छा आच्छा आप, जारी ओमे आप आप, आप, आप जर दोके पक्ता को आपके लिए क्या लाया हूँ आप अपना सूट इस बार भी चाल गए गीता सूट पहना कर मुझे काटून बनाना चाहती हो अरे आगे इतना मोटा हो गए अपने लिए देखो शेट पैंट लाया हूँ मैं ये साडी कभी पहनूंगी जब आपका सूट आएगा इतना जोल्म मत करो बड़े अर्मानों से लाएं ये साडी दिल तूट जाएगा मेरा गीता अगले महिने किसी की कोई चीज नहीं आएगी बस आपका सूट आएगा मन्जूर है आप जरा हमारे पसंद की जाज सर दिजे बड़े दिनों से इस साडी पर मेरा दिल था अरे आपके दिल की बास हम आँखों से बाफ जाते हैं अगर आज जल्दी से साडी पहनिये खुनने जाएगे खाना भी फोटो में खाएगे बच्चे भी खुश और बच्चों की मा भी खुश अरे बाफ प्रिया अपने बतायाने कि आप आरे हैं अरे पेटा अपने घर आने के लिए क्वश देने होते हैं ख़बर देते भी कैसे तैयारी थी प्रिया के ससरा जाने की और आ गया है भीम सेंजी के ससरा नंबर दो में जीम सेंजी इतना बोच के उठा रखे आपने अरे बेटा मैं इंको कितना मेनार्फिया आपने नहीं कामकरी का जो शौक है अहां हां बभू हम यहां रहने नहीं आए प्रिया का इलाज करने आए बीचारे के पैरों में कितना बढ़ीता है चीक ही नहीं होता कैसी बाते कर माती आपकी का तो घर है प्रिया का इलाज भी हो जाएगा और मुझे भी आपकी सेवा करने का मौका मिल जाएगा अरे तुम वहां चुक्चाप क्या खड़े हो इधर आओ दादी मा के पाउं पकरो जीते रहो जीते रहो जीते रहो अरे अब छोड़ दो देडी छोड़ द बाबी मैं ये लेले सारे ले तुमारा के नूस्त्रा लो ये शोड़ दरता है तुम दामाद हो इसे तबी का हक है हुआ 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 अधर, था प्रझे भागे! से लग देंटी जिए झाली हुआ है कर दो कुछ रख उन्होंने कहा अच्छा हुआ तुमने बता दिया हमें किशिनपूर जाना है ओ किशिनपूर आप ऐसा किजिए उधर दाय की सड़क भगर कर नाक किसी बराबर चले जा यह साथ थैंक यू थैंक यू बई मस्ट आप कोई गाने बजाने वाले हैं क्या किशिनपूर बहुत सारे गाने बजाने बहले अपना गला फाल रहे हैं हाँ हाँ, हम लोग वही जा रहे हैं नमस्टे जी, इडियुट नमस्टे नमस्टे कर था जो काम नहीं आता कह देना चाहिए कि नहीं आता जो काम नहीं आता उसे कह देना चाहिए कि नहीं आता जो काम नहीं आता उसे कह देना चाहिए कि नहीं आता जो काम नहीं आता उसे कह देना चाहिए कि नहीं आता हाँ सब रो सब अले इसके तो हवा निकल गी सायवान बाब दिल थमके बैचिये इंतजार की घड़ियां खत्म हूँ अब लोगीतों के सर्तार शिरी रेमकुमार जी अपने साथियों के साथ आप सब सायवान का दिल लुबाने के लिए पधार रहें अब लोगीतों के लिए देखती उते भरी, देखरी भरी उधे चुनरी नरती सुन्दर नागे कैसी, नील गगन की परियों जैसी निहरो निहरो नाल गुलाबी पुलों से भरी, देखरी उधे चुनरी धर्ती का अंबर से, अंबर का धर्ती से, ऐसा आदे भुत ना तारे मिलने का दोनों संदेशा तो भेजे पर कोई किसी तक ना आता रे माधूर मिलन के अपने संजोए रहते हैं दोनों खोए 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 लागे कैसी इंद्र धनुष की शोभा जैसी निहारो निहारो लाल कुलाभी फुलों से भरी फेहरी भरी उधे चुनरी बावल है चैटी है तजरी मलहारे हैं बिहुके बोल सुहाने हैं करती के चारों को रिकराने हैं है सबियों से देते हैं जो सबको खुशियां वो अनमोल खजाने हैं नगमों के वो अनमोल खजाने हैं पनिहारी पन घट पर गये घर गाना है भूल ही जाए जोन्निहारो जोन्निहारो लाल गुलावी फुलो दे भरी दे हरी भरी उढ़े चुनरी लिए जोन्ने का आकरशन तब तक गी रहता है जब तक मिले नहीं पाते हैं ये। में तब तब मिल नहीं पाते हैं है सुरज की किरणों से खिलते जो पुलवा पल में मुर जा जाते हैं दूर ही दूर से पर लो नजारा तो वो अमर रहेगा प्रेम तुमारा वो निहारो निहारो लाल गुलाभी फुलो से खरी वो लाल गुलाभी फुलो से खरी वो हरी भरी ओडे चुंदर जी लाइए तैंक यू कभी कभी ऐसे भी मज़ाग हो जाते हैं जिने इंसान कभी नइ सकते हैं सिर्थ मज़ाग क्यों हम थो इस इंसान कभी नहीं भुला सकते जो कभी हैं कवाईय और लिखा हैं और उसके साथ सात में गयाँ जैए इजियोट है नहीं, इजियोट होने का नातिक करके दूसरों को इजियोट बनाता है रुपर रुपर, देख देख, अपनी गाड़ी, अरे हां, हां, लेकिन यहां कैसे आगे, पता नहीं आप क्या समझते हमारे गाव में मेकानिक से होते हैं हम कुछ नहीं समझते हुजूर, आप हर तरह से जीते हम हर तरह से हारे, चलिए अच्छा तो अब आप यह बताईए कि आप सूरत का बार हैं सूरत तुम्हें अक्सर जाता रहता हूँ, वह मेरे बड़े भाई आ रहते हैं यह लीजिए मेरा कार्ट मिस रूपा कुमारी, डाटर अफ हरिष्चंद आप हरिष्चंद जी की बेटी हैं? जी हाँ उनके तो बहुत बड़े-बड़े पेपस नहीं कलते हैं आप जानते हो जी नहीं नाम सुना है, बहुत बड़े आदमी है ना तो क्या, शादी तुम्हारी बेटी गया पैसे मैं दूँ क्यों? जाओ नहीं है पैसे अरे सुनो मैंने कहा नहीं है पैसे तुम चल दिये कितने पैसे चाहिए यही कोई पांसो रुपए हजूर पांसो बहुत जादा है एक, दो, तीन अरे सुनो तीन सो से शादी हो जाएगी कैसे हो जाएगी हजूर तो फिर चिलाते क्यों नहीं शोर मता रो के नहीं होगी नहीं होगी नहीं होगी पागल कहीं का एक, दो, तीन, चार, पांच यह लो पांसो और लो और जरूरत पड़े तो दतर से लेने बहुत बहुत सुक्रिया हाजूर मालिक आपको खुश रखते यह क्या आदत है आपकी पहले इंकार कर देना और बाब में दे देना तू नहीं समझती ना उमीद करके उमीद से ज्यादा दे देने से खुशी हजार कुना बढ़ जाती है लेकिन डैरी उस इंकार और इकरार के बीच जो चंड सेकेंड होते हैं उनमे उस आदमी पर क्या गुजरती होगी कभी सोचा है आपने हर तरफ से नाउमीद होकर वो आदमी अपनी जान दे भी सकता है और दूसरे की जान ले भी सकता है जो लोग इतगाकर हजारों का दिल मुह लेते हैं पूची जो लोग इसको बढ़ो इसको बढ़ो बद नामे जमान प्रानत ग्रोही जिसमें दोती से छे लडिकों से शागी की छे लडिकी लोग दगा देकर रभुचक्त भुपया मुष्ग के बाते हैं ऑधा कि अधा भुपय को मुँआ मुआ हादट जादी बनाए मुआ है मंको इतलना च्ट्रोझ को जीटार करने का एक हाजार रुकते है यह फोटो गलत छप गया, इसलिए मुझे सर्थी से मिलना है हम सब जानता है, अब तुम बदमाश लोग ऐसा ही बोलता मेरा नम तेम कुमार है, यह फोटो इस तरफ होना चाहिए, इसलिए मुझे मिलना है अब आपने चाहिए, अब आपने चोड़ा दिया आप आज का पेपर देखिए, इसमार लगज जाएगा यह कम इन, हाँ जी, ओके जी, ओके यह तस्बीर देखिया आपने? यह देखिए यह मेरी तसमीर है वो, तो वो तुम हो, जिसने छे घर बरबाद कर दी छे मासूम लड़कियों की जिंदगी बरबाद कर दी अब खलत बार दीजिए, आप तलिस अब आप दीजिया यह तब आप आप तमीज दीए तो ग्या हुआ जिसने छे लड़कियों की जुदिश्टी आपका ना है अब आता है आम से बहुत बदा भूल हो गया प्रेम कौने हो गया आपक्षिर हो गया अध्यकि प्रेम कॉमार कल के पेपर में खब जाएगा भूलतुदार आपकी फोटो के साथ अरी आप खड़ी क्यों है बैचीना अन्य आथ श्रीफ रखिये प्लीज प्लीज जी शुर्या मैं तरह जल्दी में हूँ प्लीज बैचीना देहिए हरूपा मेरी इकलौती बेची है यह एक म्यूजिकल डांसिंग पार्टी आर्गनाइज कर रही है जो कि इंडिया के बड़े-बड़े शहरों में अपना प्रोग्राम देगी फिर फिर क्या यह चाहती है कि आप इसकी पार्टी में शामिलों आप कीजेगा आपको इसका मुआपदा मिलेगा जी गाना मेरा शौक है पेशा नहीं अजी बाद मी हो अरे जंगल में मोर नाजा किसने देगा गौँ छोड़ो दुनिया के सामने आओ और अपनी के लागा पर चाहर करो अंसरी मा यहां क्यों तुम्हें मालूम नहीं था क्या प्रिया के पाओं का इलाज्य कराना था अरे कोई खास बात नहीं डॉक्टर ने कहा है मामोने सी मोच आ गई लकिन मुझे तो कहकर गई थी कि भिंसेन की मा का सुरवा सो गय हम लोग बहा जा रहे हैं पूथ कॐं है भूथ, कौन है मैं आरे भूथ है तेरी मां अमा तुम तो कहरे थी कि अमार पट्ता लिख कर लाई है क्या? अरे पट्ता लिखवा के मैं क्यो लाती? पट्ता लिखवा के तो लाई है तू क्या कर रहा है जारू के गुलाब? यहां छुपा क्या कर रहा है? मा के बच्चे, तू तो सुस्रा लाया था, क्यों आया था? मैं प्रिया को घर ले जाने हा लेकिन वो आती नहीं है आती कैसे नहीं चुटिया पकड़ के घजित लेता आखिर जोरू है ना तेरी मा हाँ आच लगा का सुदे सौरे खौंदा उनकी चुटिया पकड़ के खोड़ के फेल जूँड़ कांजिए। सौरे मुरम के बाद करता रही लिखा मा हूश मेरा हो प्रिया की सास है ये सास है किया मैं इस साथ पढ़ा लो चैख आप्राताम बेता ये पेट का जाया इस चुटल के जफ्नारी करिष मा प्रेम ठेक ही तो कह रहा है प्रिया आखिर उसी घर में तुझाना है तुझा का मा को कि अच्छा जा आखिक रहा है तू चली हसे चली यहां से मा चली अपना सामन बाद लो तुम लोग गाव में ठीक हो और यहां रहोगे तो भैया बावी को तग्लिफ होगे सुन्या बेटा यह पेट का जाया बोल रहा है तुम्हें समझाओ इसे रेम कैसी बात कर रहे हो यार बड़ों के रहने से तकलीफ होती है क्या भाया आप नहीं समझते पेट का जाया हुना पेट की बाप अच्छी तरह समझता हूँ क्या हुआ अरे अरे कहा जा रहा है अरे एकसे रोको जल्दी रोको जल्दी अरे बेटा भीम क्या आए यू हो आलालालो अरे अरे कमाल है आप तो मुझे इस तरह देखनें जैसे सिंदगी में पहली पर देखा जी आप आप मेरा परीच्छे कराएंगे कि मैं खुदी आप नहीं ऐसी बात नहीं है भावी यह मिस रुपा जिस पेपर में मेरी गलत फोटो छबी थी थी ना उस पेपर के मालिक श्री हरिश्चंद जी की बेटी और आप मेरी भावी पेपर में गलत फोटो छपा था तो मैंने सुचा आप लोगों से माफी मांगा हूँ वैसे इनका फोटो मैंने खिचा था आपने हाँ मैंने गाव में इनका गाना भी सुना था बहुत अच्छा गाती है मुझे यह अपने घर भी ले गय थी अच्छा आपके अगले जमन दिन पर यह भी आपके पैर चुरी है कुछ नहीं कुछ नहीं आप बातें कीज़े मैं और चाय ले आती हूँ सुनिये यह बात तो मुझे आप से करेंगे मुझे सुनिये मेरे साथ चली प्रेम लड़की ज्यादा ही मॉडल है अपनी बात खुद करने चली आए सुनिये जरेगा आए गुलाबा आगया बोलो हाँ कह दू या ना जगभाई आप हाँ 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 सुनो प्रेम तुम्हे रुपा के साथ इनकी म्यूजिकल पार्टी के साथ जाना होगा जी लेकिन भावजी गरगा लेकिन लेकिन कुछ नहीं हाँ बोलो याँ अच्छिया जब आप बोलते हैं तो प्रामिस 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 हाँ वे निकाल क्या सभत दो हमारी काम करके हमारे से बादा गिरी करता है चाकव गोरी दिखा चे अप्ता लेता है अप्ता असे लेता सेथ जब से फेक्टरी खुली है तब से लेता है और जब तक फेक्टरी खुली रहेगी तब तक लेता रहेगा जा बगता है कमीने बदमाश काली मद्दे से विक्रम अकेलानी है पूरा गैंग है मेरे साथ अरे गैंग के बच्चे निगल जाओ जहां से Get out, get out एए मामा जी अगर सौ दो सो रुपे की बात होती तुमने कुछ कर भी देता मगर धाई हजार में कहां से लाओं माले के प्रता पावु तेना न चाहे तो दूसरी बात है इनके तीन हजार रुपे सेट जी के पुजित में है मैं तेरे पाव पड़ता हूँ मामा की इजज़त और मामी की जांस दोनों तेरे हाथ में है बगवान जूट न बुलवाए अगर दो महिनों में तेरी पाई पाई न चुकाई तो ये असनी हैस होने के जेवर इने देश डालना इतने सारे जेवर पेर हैं इसमें सोचने के क्या बात है बता पावी सेफ देश दोना अपने झाल मुझा तर भाल झाल यह झाल जाल व तुझा जलसाओ.. निहीं क्या का शर्खो हूं? कि अलदेखेजि़के, अजहीं काकरें? शर्खो सो चे करैंगे खना पुद्धेजी? यहतना थे थिलिया.. वृ जौन बचायों ॥े एकि परोटा कई नहीं तो छोच जोर हें लें के और मा करेंक हूले derechos को शर्खो ह् conditions दूट पिया, दूट में पाली मिलाया क्या बात? क्या बात? कुछ नहीं, शारत कर रहे हैं, सजा मिल गई जो, तुम लोग बहर जाके खेलो आखिर बात क्या? बात कुछ भी नहीं, बेटा बच्चों को सर पर चड़ा रखा छोटा बड़ा देखती नहीं जो मुँ में आए बब देते हैं लेकने इसमें इनका क्या दोश मेरी तरफ क्या देख रहे हैं? कोई बात हो तो बताऊ ना बच्चों वाले घर में तो ऐसा होता ही रहता है आप चलके मुँआ धोलीजे और चाय पीलीजे आज इतनी देर क्यों हुई? दोफ्तर के पास गया था वारी दवा भी लाने थी और उसका बिल भी देना था देखो दीता दॉफ्तर ने कहा है काम कम आराम ज्यादा चिंता कम खुशी ज्यादा और देखो इस दवा के साथ तुम्हारा दूद पीना बहुत ज़रूरी अच्छा बापा देखो ये पर्से रख लो अब इसके हैं संभाल के कवर्ट में रख दो कल जाने से पहने याद चले दे सवाल काचने का नहीं सवाल है असूल परताब के पास लाखो रुपय का हिसाब रहता है मजाले एक पैसे की भी गरबड हो जाए यही तो मेरी बदकिसमत ही है मेरे सौ दौस्ट रुपय का हिसाब आप रोजाना लेते हैं लेकिन प्रताबबू का लाखो का हिसाब आप बिल्कुल चेक नहीं करते सब्सक्राइब सब्सक्राइब कोई बात नहीं मां पांच तारीश को सब ठीक हो जाएगा गीता वो हजार रुपया तो देना बात बात में भूल गया तो फिर वापिस आना पड़ेगा मैं अभी लाता है लगता है मुझसे गलती हो गई अपने पैसे मामा जी को दे दिये अब शायद मुझे कर्द लेना पड़े और आप मेरे दूद पीने की बात कर रहे हैं तुम्हें अपनी सेहत का ख्याल रखना ही पड़ेगा चाहे मुझे अपने आपको बेचना क्यों ना पड़े क्या ढून रही हो कहा है रुपए रुपए तो नहीं मिल रहे हैं यह तो बुरी आदा तुम्हारी लखती कहां डूदती कहां मैंने इनी सार्यों के नीचे तो रखे थे तो फिर कहां गए तो पिर कहां गए माइगाड गीता गीता चुपकर आओ I'm sorry गीता क्या बता हूं आजकल कितनी परशानी आजकल यह लो अब देखो ऐसे करो बाद में रुपए डूड़ना प्र मिल गए तो आफसे बेड़ना पिता, I'm sorry ममी, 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 तुम बढ़ो मा रुपए अब भी मिल जाएंगे मिल जाएंगे जुम सुम तुमम अप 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 तड़ आएंगे देखो आएंगे तड़ आएंगे अमट, आशा, विद्धा, बैज़ा आप, ममी, दैडी के रुप ए, दाधुमा की ट्लंक में है, लंक में है, तुम लोग स्कूल चले जाए, पर ममी, दैडी के रुप है, कहा लो स्कूल चले जाओ, शाइम हो गया है, चलो लोग, यही बच्छों को सीखा रखा रहे, छूटे के बड़े का लिहाजी में, एक, दो, तिन, चार, बैन जी, थने तो जानती है, आज कल भी आज बट्टे का काम बंद कर रखा है, लेकि परताब बाबु तुम मारे पुराने जान का रहे है, अबिर कैसी, चीक है, पैसे मिल गए, जी हम, मैंने कहा था, इदर उदर रख दी जाते हूं, प्रिया, एक बात कहूं, क्या है, देखो, ये तुम्हारे भाया का घर है, वो तो है, तब तुम्हें किसी भी चीज की जरूरत हो, तुम मांग लेनी चाहिए, वो तो मैंने मांगी है, बिंदिया, चुडिया, चपर और घरी का पट्टा, आज पास तरीख है न क्यों नहीं, तो जब तुम्हें हजार रुपे की जरूरत थी, तो भो भी मांग लेने चाहिए थे, तुम्हारे भाया अंकार थोड़ी करते, भाभी, तुम्हारा मतलब भाया के हजार रुपे मैं नहीं चुराए, मैं शोर हो, ओ मा, भाभी हमें चौच देती है, क्या, कहा पभू, मैं तुम्हारे हाँ जोड़ती हूँ, क्या पढ़ती हूँ, अगर तुम्हें मुझे अपने घर में रखना नहीं चाहती, तो साथ साथ कह दो, हम मा बैची इस घर से चले जाएंगे, मगर इस तरह जलिल करके, अपने बेटी की घर से तो नहीं काला, मा जी, तुम् आज सुबा तो रुपए चुंक में थे, आप कहीं और छुपा दिये होंगे, वीता, अब इन पर जुटा एजाम लगा के इने घर से भाहर निकाल देना जाती हो, ये मेरी मा है, ये इनका अपना घर है, ये इसे ठोड़ कर कहीं नहीं जाएंगे, ये हैंगी, सब्ली, माँ, क्या है, बेटा, बियाने कुछ चीज है मंगाई थी ना, वही लाया हूँ, जुग-जुग जीओ, बेटा, अरे, खरी-खरी मूँ क्या देख रही हो, ऐसा भाई तो साथ जनम तब नहीं मिलेगा, समझी, प्रिया, के तो बहो, आठा में खाना नहीं खाना है, मैं सब तुमालोगी, मैं करते हूँ, चुप, चुप आपने अभी तब खाना शुरू नहीं के, जाना खाने पर कैसा खुस्सा, इस बार मिचे माफ कर दीजे, फिर कभी ऐसे भूल नहीं होगी, देखिए, आप नहीं खा रहे हैं तो बच्चे भी नहीं खा रहे हैं, अरे, चुड़ियां क्या हुई, चुड़ियां बेच कर वर रुपए लाई थी ने तो, भूल लाई ये उस बात को, पहले खाना खा लीजे, तुम कितनी महान होगी था, मा के इज़त बचाने के लिए तुमने अपनी चुड़ियां बेच दी, और मैं तुक्ना नीच हूँ, उन्हें इज़ा मानकर उनी पर हाथ उठा दी, तो क्या हुआ, किसी गार पर तो नहीं, अपनी पत्मी पर ही तो हाथ उठा दी, नहीं, गीता नहीं, आज मैं तुमसे मां तो रुपया ट्रंक में रखते देखा, घुस्सा तो बहुत आया, लेकिन नती गया, बहुत अच्छा किया थी, नहीं, गीता नहीं, जब घुस्सा पी जाना चाहिए था, नहीं प्या, और जब नहीं पीना चाहिए था, नहीं गया, क्वा धाना तो रशका प्रेखए माँ, यह सुनह सुन तये सुन्टेस, बहुत बापुजी या जीता कैसे हैं बापुजी बेटी जिन्दगी का क्या फरुसा नजाने बुलावा आजा तो चाओ उससे पहले तुम लोगों से एक बार मिल लूँ ऐसा ना कहिए बापुजी अच्छी बता परताप और बच्चे कहा है आज उनकी छुटी है ना बच्चो को ब बादार ले गए है बस आती ही होंगे अच्छा और सब ठीक है ना सब ठीक है वहूं अले पाने के लब हुआ कि नहीं सब तक बच्ची का पैर पकर चर बैठोंगी हो गया माजी अभी लिए आती हूँ संदन जी आई है क्या जी हाँ आप बैठिये मैं आपके लिए चाय ला है को अच्छी है जा अच्छीमि पाने वाला और खाने वाले अपर इतने सारे अर उपार से इतनी महंगाई है यह बचारी सारा दिन रसवी में घुसी रहती है इस-किस को संभाले गास बजगए हैं अभी तक चाय नसीब नहीं हुई कैसी बाते कर रहे हैं नमा जी, चाहे तो रोज आप इसी वक्त पीती है, सुभी तो आप दूद और नाश्ता करती है आहा आहा बहू, तुम्हारे बापो आगे तो क्या हमें घर से निकाल दोगे एक सेफ दूद इसके लिए आता है, एक सेफ दूद इसका खुटा पिता है हमारे ओख बूद का धिन्डूरा की चुई है अँआ, मा, मैं गयी उमा, भाभी ने मेरे उगली जला दिया अँआ, मा, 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 कैसे चल गई, तुम्हारे बिमारे तो जिसको कहा धाबी ने जोला दिया इसका ने क्यातिया, इसके खुट करम पानी में उम्री डाल दियोगी अँआ, हरी-खरी, तवाचा क्या देख रही है चल ले खुट अँआ, मा, मेरे बच्छी अँआ, हाँ की ओह, आरे बहो, जबा घर में नहीं है तो कम से कम अब टेशे खेले, अ, चल ले कर आओ, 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 आओ आओ, आओ, आओ मा! जिता! जिता को! जिता! केला जिता को? खबराने की कोई बात ही, अल्सरका ओपरेशन करना पड़ेगा लेकिन डॉक्टर साथ ऐसे कमजोरी की हालत में आपरेशन इसके लिए इनको यहां हॉस्पिटल में रहना पड़े ठीक है रोट सब खर्चा कितना है ज्यादा से ज्यादा तीन हजार रुपए तीन हजार किये एक दूसरा तरीका भी है आप इने गौर्मेंट होटल में दाफिल करवा दीजिया नहीं डाकर साथ जीता का इलाज इसी अस्पिताल में होगा आप खर्चे की फिकिन ना करें पस मुझे गाहूं जाने की देर है अबूजी तु फिकिन क्यों करती है अले मेरा जो कुछ यू शेड़ाप चलो जलो उस्तर नाईयों के बाफ चलो मैं तो की भाषा भी नहीं करता है अले में बैटो निजे जुप इसके बाल करणो आये यू मिस्टर होग मिस्टर बैट जाब मैं तरिफ ख़ड़ावादा जाब काटा काटिया अरे आप इसर जाब अरे मेरे इसे प्यारे बाल, अरे अरे मेरे बाल, मेरे प्यारे बाल मेरी प्रीया मैं कहते तुझको अपना मूह दिखाऊ देख चो को ना आज है वाईसा भर्मी नहीं है, फिराना आज, अरे प्रीया, क्या मैं हूँ देखो तो क्या मैं हूँ यह तो हमारे जमाईजी ही इसका मतलब है बुडिया सचमुच मर गई पेटा आँ इसे क्या देख रहे हूँ माने कहा था क्या कहा माने था पोता पोता? हम ओ मा ठत तेल रहा जी सब वे जड़े से पोश्ट कर दो अच्छा सब अरी तुम यहां बैठे हो और बहाँ सब रियस्ट में हमारे इंतिसर कर रहे है चलो चलो गेट मुविग कम ओ मा ओ मा क्या है री रेम बही है किसी है अच्छा लेकिल भावी किना अरे देखो सही देवा में भावी को क्या लिखता है अरे यह क्या अरे यह क्या अरे चिखी कहा ले जा रहे हो प्यारी भावी आप धन्यवाद और भाई साब कभी धन्यवाद अगर आप लोग मजबूर करके मुझे इस चूट पनिशते तो यह रंग बिरंग इदुनिया कभी ना देख पाता भावी जी रुपार मैंने मिलकर एक कभाली का प्रुगाम तयार किया है जुल्फें काली जुल्फें जुल्फें जमों पे डाल तो दिन में शाम है काली जुल्फें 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 तो गतले आम कर दो और बेन काब निकलो तो गतले आम कर दो जिन हम पे रखने वालो इतना तो काम कर दो यह सारी जिन्दगानी सारी जिन्दगानी चाहत के नाम कर दो हम नाम पे तुम्हारे लिख देंगे जिन्दगानी हम नाम पे तुम्हारे लिख देंगे जिन्दगानी ऐसा नहो कहीं तुम जी ना हराम कर दो और पे नकाब निकलो तो अधले आम कर दो तुम्हारे लिख देंगे जिन्दगानी तुम्हारे लिख देंगे जिन्दगानी राहे वफा में अपनी हस्ती मिता मिता के जी हस्ती मिता मिता के राहे वफा में अपनी हस्ती मिता मिता के दुनिया में आश्की का मुचा मुकाम कर दो ये जारी दिन्दगानी आहत के नाम कर दो मुचा प्रुम मिता म scarf प्रिया देंगे चांफ मिताक की जी व्रिक इन्दगानी व्रावalen जर्या दिली तुम्हारी जर्या दिली तुम्हारी मश्यूर है जहां में सतियों से हम है प्यासे कुछ इंतिजाम कर दो और पे नपाब निकलो तो गतले आम कर दो ये सारी जिल्ग कानी चाहत के नाम कर दो चाहत के नाम कर दो अरे आप यहां कब से खड़े हैं? बहुत देर से आप अपने देवर के प्रोग्राम पढ रहे थी और हम आप की तरफ देख रहे थी हर चिच्ची में बस रूपा की ही तारीफ लिखी है बस तारीफ ही लिखता रहता है प्रैक्टिकली कुछ नहीं करता क्या मतलब? मतलब लड़की बोड होके किसी और से शादी कर लेकी और ये मू देखते रह जाएंगे शरीफ आदमी है आपकी तरह जलबाजी नहीं करेगा रही हमारी बात आपको स्वामी नातन नहीं बुलाया है वह पो स्माइल क्या है गीता देवी के नाम रैजिस्टर लेटर है रैजिस्टर? किसने भीजा है? वेजनेहले का नाम है क्रेम कुमाथ अरे ये तो मेरा पेत का जाया है लेकर लेटर आपको नहीं मिल सकता, इस पर गीता देवी की दसकत आई है अहां, अरे दसकत तो वही करेगी, एक महने से बिमार पड़ी है ला, मैं लाची हूँ चल्दी से गीता के नाम से दसकत कर देगी जब अपरेपा, सो सो किंगोट, जब चिछपड़ भाची, दो हजार रुपे भेज रहा हूँ दो हजार? देखा, ये पेट का जाया मां को सो रुपे तक नहीं भेजता और भावी कि दो हजार भेजे है जब अपरेशन के तैयारी करो सिस्टर, स्वामी नाथन को बोलो, गीता के हस्बन को फॉरन इंपॉर्म करे, इमिडियेटली जी, ऑपरेशन, मैं भी आता हूँ आप ज़रा धेडी से आओ, तुम तो आपरेशन करें या नहीं, लेकिन तीन हज़र रुप्या है जल्दी लेकर आओ, जी, मैं पैसे लेकर आओँगा पता बाबो, ज्यादा सोज विचार मत करो, ती जोरी से रुपे लेके पहले भावी जी का अपरेशन करवाओ लेकिन सेड़ जी भी तु यहां नहीं है अगर सेड़ जी भी होते तो तुम्हें ऐसे मौके पर इंकार जोड़ी कर सकते हैं यहां सो रुपे लेके हस्पताल में भार दो सबरे मामा जी का जेवर गिरू भी रखकर और ऐसा वापस ती जोरी में रख देना भावी की जिन्देगे का सवाल है प्रताब भावो ड़ी तुम लग रोख कर रहे हो तुम्हेरी मामे बिलकुल ठीक हो जाएगे ड़ी तुम्हें बिलकुल ठीक हो जाएगे ड़ी जावो घर से लेंगे यह जातराइगे अपरेशन काम्याब रहा खेंकियु दॉक्सरा थम्हेरी मजश अफ़ा झाट उल्डाचूलेशन प्ये तुम्हार विल दो हजार आट सो यहती रुपी यहती नया पहिता तुम्हारा वाइटी थोड़ दीर इनне कु परिगा वह फिर आच्छा हो जाएगा तुम उसको लेके जाओ तुम थीन हजार देगा तो बहुत अच्छा रहेगा इसापने क्या हो? मेरा कवर? क्या आप है पीता? मेरा पैसो का कवर थीन हजार रुपेच है उसमें थीन हजार? पाहिए ओ ये तो पीतल है क्या बात करने है सड़जे? मैं ऐसा नहीं हो सकता सड़जे मैं परताब बाबु मारोत जिन्दात का धंदो है ये बिल्कुल पीतल है पीतल इसका मतलब है मामा ने माँ उसे जिन्दा नहीं चुड़गा प्रताब आ रहा है प्रताब आ रहा है मामा मामा ये पढ़ता है मिरी मौथ है तिन हजार लेकर पीतल के सेवर दे का था वो इन जूत में बुलवाए भाजे मैंने तुझे एजिस होने के सेवर जेते मेरे सर पे खून सवार है मामा मेरे तीन अजार रुपए दे दे वरना मैं तुझे जान सबार दूड़ा मेरे अश्री सेने के सेवर जिए जूत क्रशा जोड़ो ये क्या हो गया जोड़ो कि लड़की कौन है इस लड़की के बाप से कह देना कि भैरो खाई के भावानी मंदिर में कल शाम तक 20 लाख रुपया पहुंचा दे मैंची कि अ beispielsweise हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ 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 है इसकेस Hahn Q. अभण अभागने के कोशिश की को O.O. Ж.T. सכंड С стороны? कर दूँगा उन्हों को पतार कर जो पिसनकों कैंने और टीन learnt की इंस्पेक्टर साउस इन सवाल सिरफ तीन रुपाई का लिमत जो तीन हजार रुपे के रख चार्ट और हो घृटा जो पसकता है ने, ने, इस पेटी को मत खोड़िये, अरे, ये तो गीता बखु की पेटी है, देख लीदे ना, ले ज़िए ले अगर माप पेटी तो अपनी है, पता है, रुपे इसी में है, मीतेशी छूरी कर साम हम पराप्टा ये फ इसी में है, बाके कबी ज्खोट नी बूलता हुआ, रुपे इसी में है, से कंपनी के रुपए है यह हमको निने, लेन देन के रुपए होंगे, उननका पीटी में रख तो हम ने रख दिया यह अथरोटी तो हमने परताप को दे रखी, लेकिल परताप तूमको ये किता, मामा ने दुखा दिया, असलिए पीतर के निकली, और उससे में आकर मैंने उसका गला गोंड दिया मामा मर गया, तुम दुनों बच्चों को लेकर दूर चली जाना, जहां उन्हें उन्हें और चोर की आउलाद कहने वाला कोई नहीं हो, मैं किसी को मूँ दिखाने पाबिल नहीं रहा, इसलिए मैं मरने जा रहा हूँ, जब तुम्हें ख़त पढ़ रही होगी, तुम्हरी माम किसी दूर मैं चुका हूँ करें, तुम्हें को शुका रहा हूँ, जब तुम्हर सुन्हें हूँ, मैं अग्याओ, बेची मैं जानता हूँ, तुम्हराज और मने चुका पाभण बैची जिते रुपए बने खेला बूर चला गया, में मजा नहीं हो तुम्हाँ को नहीं के बीचने मैं लिखाई पराई यह देख देख मेर लेया या बेटी मेर लेया तो वोती क्यों नहीं जीता तेरे मां तेकी पिंदिया तेरी मां का सिंदूर तेरे हातों की चूड़िया जीता ये क्या हो गया अरे कैसा अंगलत हो गया जीता कीता आपने मुझे पानी से निकालकर मेरी चाहन बचाईए आपको बहुत बहुत शुक्रिया शुक्रिया पेटे अभी तुमने कमदोरी बहुत कुछ दिन और आराम कर लेते तो चाचा मेरा जाना बहुत ज़रुरी है वहाँ सारे लोग परिशान है तुमने प्रताब भाई के रुपए चुड़ाई मारे कारन पता भाई की मौत मारे कारन नाना की जान गई मारे कारन गीता भावी ने घर छोड़ा मारे कारन ने खारा भावा घर उचोड़ गया मारे कारन ने खारा भारा घर उचोड़ गया अब में तुमों का मुवी देखाने चाथो अचाथ कॉल बेता के तुमारे स्वा हमारे कुल थे फेज chemotherapy didn i अचा दॉह आखी त्वा में टेखा रइखा फेजा ci अब निकला तुमारे मूं छे स्वाभी नहीं तो अभी तक तो मा निकलता था बॉल, मा चलके काम करेगी मैंड़ सतिप्त काठा है पिसागी मैंड़ कामका है पिसागी तू बोल, खाणा ठाना पकाएगी नहीं मताऊ, खाणा बनाऊऊगी चौडू ढौंत चलू आधी, यहाँ इंतिजार करने के कुर फाएगाद अधा अरे लड़ बुड़ को बमसा बागे प्रताफ शर्मा और उनके बच्चे का है काफी दिनों से उनका घर बंद है नहीं उनके बाल बच्चों का पता है तुना है प्रताफ शर्मा जी मर गये है नारी ओ नारी हम तेरे पुजारी हर कदम पर तेरी जरूरत है नारी ओ नारी हम तेरे पुजारी हर कदम पर तेरी जरूरत है पर कदम पर तरी जरूरत है दर्द सहती है मुस्कुराते हुए रम उठाती है गुम भुनाते हुए जलते जलते तो बुझत जाती है रोशनी राहों की बहाते हुए तो दया की वफारी मूरत है हर कदम पर तरी जरूरत है ये तपस्चा तेरी तो पहती है तु है जो गन जो घर में रहती है मांगती है दुआए सब के लिने और खुद आसों में बहती है तेरा गहना तेरी शराकत है हर कदम पर तेरी जरूरत है याद रखती नहीं जफाओं को बख्ष देती है तु खताओं को सर जुकाते हैं सजदे करते हैं देवता भी तेरी वफाओं को तेरी चाहत तो खुदा की चाहत है हर कदम पर तेरी जरूरत है नारी ओ नारी हम तेरे बुजारी हर कदम पर तेरी जरूरत है हर कदम पर तेरी जरूरत है नारी ओ नारी हम तेरे बुजारी हर कदम पर तेरी जरूरत है हर करता है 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 का लोग बारिश की वेज़े से यहां खड़ी है बारिश रुकते हैं चले जाएंगे तब तक क्या कारी बारिश में खड़ी रहेगी निकलो यहां से हर आइ हर आइ हर आइ हर आइ हर आइ हर आइ चुनो कहा रहती है ए चलोगी मेरे साथ अरे आखे क्या दिखाती है मर्द बच्चा हूं चल मेरे साथ चड़ो मुझे चड़ो कोई कुछ ने बिकाट सकता अरे मौसी यह सब वाली तो गिर गए गिर गए तुमने मुझे मौसी कहा आपने अमारी ममी को बैंका तो आप अमारी मौसी हुई मौसी हुई मौसी हुई मेरी भिंडी नहीं मेना नम अमार है इसका नाम आशा आरे भाजी वाली मौसी है तुझे चिकु ही कहके पुकारेगी और भिंडी चल पुटबता जला है? जी नहीं लेकिन मुझे तलाज जारी रखनी है और इसलिए मैं गाँ वापस नहीं जाना चाहता सिरसाब आपके तो हर बड़े शहर में प्रेस हैं आफिस हैं आप मुझे एक ऐसी नौकरी दिजिए जिसे मैं जगा जगा घूंकर काम के साथ साथ अपने भाई और भावी को तलाज पर कर सकूँ नौकरी और तुमको कहीं तुम्हारा दिवान तो नहराव हो गया सिरसाब ऐसी बात जुबान पर मत लाना क्या बात है जरी ये बात इनसे पूछिए ये हजरत हमारी नौकरी करना चाहते है बर्खोरदार रूपा हमारी एक लोती बेटी है और आप हमारी होने वाले दामाद है हमारा रुपया पैसा बिजनस जमीन जायदाद सब आती है आपका शुक्रियां सर्साहब लेकिन जब तक मुझे मेरे भाई भावी और उनके बच्चे नहीं नहीं जाते तब तक मैं शादी के बार में सोच भी नहीं सकता वे कमाल है भाई भावी के साथ क्या याडी प्लीज ये चिकूँ ये बिंदी चलो दूद प्योग, ये लो दीदी महीं सत्रेंगी मैं तुम पर इस तरह बोज बना नहीं चाहती लो, कर लो बाता अरे दीदी, मैं तुम्हें सर पर उठागे तो नहीं घुमने वाली जो तुम मुझ पर बोज बन जाओगी देखो, तुम घर संभालना और मैं बाहर संभालूँगी और जब ये बच्चे बड़े हो जाएंगे तो हम दोनों को संभाल लेंगे सत्रमी रिष्टे नाते तो मानने से होते हैं जीदी आच्छा बताओ पत्नी का पती से तहली को रिष्टा होता है क्या तो फिर क्यों नड़की अपने माबाब, भाई, वहन, सक्की तहली सब कुछ होकर एक अंजान आदमी के पीछे चल देती है वही ना मानो तो अपने भी पराए हैं और मानो तो पराए भी अपने हैं लो सत्रंगी मैं तो तुझे सिर्फ एक भाजी बेचने वाली समझती थी मगर तू तो पक्त की जादुगर्मी मिसली, बाते बनाकर मन को मोह लिया लो, कर लो बाता ए दीदी, जब तक दीर खुलती है ना तो ढोल बजा के नहीं खुलती देखो तो अभी थोड़ी देर पहले तक तू सत्रंगी बिलकुल अकेली थी मार जाती तो कोई मुर्दा उधाने वाला भी नहीं था और अब देखो सत्रंगी परिवार वाली बन गई है क्यो नहीं की अब तक लो, कैसलो बाता, अरे किस से करती यहां तो जो आता है बुरी नियस से आता है हरामी हाथ पकड़ने वाला कोई नहीं आता और फिर देदी अब तो तुम सब मिल गए हो मुझे शादी करनी क्या जरूरत है जब दम निकलेगा तो गंगा जल तुम मुह में डाल देना और जब तुम निकल जाए तो चेको कांजा देदेगा सत्रांगी रचंतो देदी चोड़के कफे निल जाओगी आय मेरी गई कमार आरे बेटा भिमसें यह घर का दर्वाजा कहते खुला है कोई मोकर होगा तुम ठराया में देखके आता हूँ अरे वाँ यह इतना बड़ा घर और इतना सुंदर है हाई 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 रांच अरे वाँ यहां तो बेज़ी का पंखा भी है तेके ज़रा पानी तो पिलागा अभी लाई वाँ अरे बेटी अरे क्या हुआ अरे बेटी अरे क्या हुआ कहा है कहा है अरे बुढया मर गए भगवार के घर गए तुझे तो गहम हो रहा है अब जाननी जाए नहीं मैं बुढ नहीं है मैं बुढ नहीं है मैं जिन्दा है पाप जिन्दा है यह तो बहुत खुशी की बाच है भगवान आपको सौ बरस के उमर दे अरे बेटी चल से अप्तिसास पाके पाऊंच हो ठीक है ठीक है भीमसेन वा मा यह घर है धरमशला नहीं यहाँ बेटा ले सकता है और बहु रे सकती है अगर यह चोड़ल अपना ट्रंक लेगी यहाँ क्यो है वह गरीब बिचारी दुख्यारी तक दीर कीमारिया भागन नारी है घर का काम काज कर लेगी जोरो डिखाएगी और कहीं कोने में सो जाएगी ताम करेगी कि रही तो फिर उठा जाओ चल उठा जल्दी उठा उठा चल यहाँ अरे तुका जा रही जो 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 मौसी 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 मैं भी चलू तुम लोग अभी छोटे हो जब बड़े हो जाओगी ना तब ले जाओगी कमाने वाली एक मौसी है और खाने वाले एक दो तीर और ममीचा क्या हमें भी कुछ करना चाहिए करना चाहिए पैसा दो पैसा आना दो आना पैसा तो पैसा आना दो आना दे जाना रे हम तो भीक के भरू से दिन काते हम तो भीक के भरू से दिन काते आम्मा जीक दे, ना आजीक दे, ना आजीक दे, ना आजीक दे, सैंसारों पैसा, आना दो आना जादाता तुम से खुश है वही हम से रूठा है जिसे ये कई फिक्षा मांगे वो का साजी उना है अनसे जो उत्रा कोई ऐसा हपड़ा तन से जो उत्रा कोई ऐसा हपड़ा जिती जाला रे हम तो धीक के भरों से दिन काथी अहां तो धीक के भरों से दिन काथी अम्मा भीक दे बाबा भीक दे अम्मा भीक दे बाबा भीक दे एक हाता कहेरी कहानी इस जिस्मक कहाती उची हाई दिल तक तुम घर लाए हमें सूरत रोटी जी तुखा या सुखा तुकडा दो तुकडा तुकडा दो तुकडा दे जाला रे हम तो धीक के भरों से दिन काथी पहन दो धीक के भरों से दिन चाथी अम्मा जीक दे बाबा जीक दे अम्मा जीक दे बाबा जीक दे मम्मी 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 दोख हमने कितने पैसे कमाए कमाए कैसे कमाए क्योंसे कमाएं भीक मांगर भीक मांगर शर्म नहीं आई आ यहां भाईया कुछले कुछले यह काम अच्छा नहीं हम भीक नहीं मांगें चलो ओ सुमा अभी तक इतने से बर्तन भी साफ नहीं किये अरे बेती कर तु रही है क्या कर रही हो अभी से असर जर बाहर से आइंगी तो तुम्हारे वज़े से दो बातों मुझे सुनने पड़े अफह कप्ड़े धोने है खाना बनाना है अरे बेती कदे तुम भी तु मदद करदीया करो मैं अकेनी कब तक मरती रहूंगी यह सुनते हो क्या है माँ जी काम करने को कह रही है अरे बेटी, तुभी उन लोगों के साथ मिन गए हो मैंने सेरे ले क्या-क्या नहें किया एक वो पेट कट आया और एक तो पेट के जाए अरे या खड़ी-खड़ी क्या कर रही हूँ तेर हो नहीं जाले, चलो न सुनो, भर का ख्या लगना, आओ वरो देखा डड़ी, आपकी ये फैक्टरी भी लॉस में जा रही थी लेकिन जब से प्रेम आया है, इसमें प्रॉफिट दिखाना शुरू कर दिया है अहा बेटी, फैक्टरीया तो सब प्रॉफिट में चलने लगी लेकिन फैक्टरी वाला अभी तक लाउस में चलना है जी तुम्हारे वज़े से नहीं, बैर जाओ, इसकी वज़े से मेरी वज़े से? तुम लड़की हो न, इसलिए क्या मतलब ड़ी? सीधी बात है बेटी, लड़के का मतलब है प्रॉफिट और लड़की का मतलब है लॉस्ट देखो लड़का पैदा होता है, बड़ा होता है, घर बहु लेकर आता है पच्चे पैदा होते हैं, सारा घर भर जाता है प्रॉफिटी प्रॉफिट लड़की पैदा हुई, पड़ी हुई, शाजी की और चली की, टोटल नाव डेटी, प्रेम के आने से उमीद बंजी थी, सोचा था किसे अपना कर लड़की के लाज को प्राफिट में बदलूगा लेकिन ये उमीद भी पूरी नहीं थी ओ टैरी, आप तो हमेशा अपने बारे में ही सोचते रहते हैं बेटी, तुम महान हो, और जिसे मने चुना है, वो भी महान है आज की इस मतलबी दुनिया में कौन ऐसा नौजवान होगा, जो आपने भाई और भावी के लिए सारा जीवन बरबाद कर देगा और कौन ऐसी लड़की होगी, जो अपनी पसंद के लड़के के लिए सारी जिन्दगार में गुदार ले के लिए तैयार है लेकिन मैं तुम दोनों के मुकाबले में बहुत छोटा आजीए, छोटा सा दिल, छोटे विचार, मैं हमेशा अपने ही बारे में सुचता रहता हूँ, अपने होने वाले दामाद के बारे में सुचता रहता हूँ, अपनी बेटी के बहिश्य के बारे में सुचता रहता हू क्या करूँ, माप कुझा, माप कुझा जरी, जरी, ताजे, ताजे, लेला भाजे, अलू तमट मट सस्ती में लेलोरे, रस्ती में विचु तजिकारे सस्ती में लेलोरे, रस्ती में विचु तरकारे मालन की लड़की हूँ, मैं तो मालन की लड़की हूँ, लगूँ जैसे खुलवारे सस्ती में लेलोरे, रस्ती में विचु तरकारे सस्ती में लेलोरे, रस्ती में विचु तरकारे सस्ती में विचु तरकारे सस्ती में विचु तरकारे सामेता बभी ने विचु तरकारे ये भिंदियों है उन्धियां हसीनो कि मीथै फटल मानो但ड़ी हूं नभी लोगे औरी मिर्चा धन्या तुदीना वही पच्टाया जिसने न लीना लग कर लबाता अंभिया का रंग बेख के तो अखटी अंभिया का रंग बेख के राजी होगे घरबारे सस्ते में सस्ते में लेलोडे रस्ते में बिचू तरिकारे चट पेवे बिन इन भाजियों के वकालत में आलू राजा है ना जवाब दस सस्ते में वो पटो भून छीलो हूँ बाला किसी सब्सी में जाही में नालो लो कर लो बाता पतली को चोटा करे वो आलू राजा पतली को बोटा करे मती को करे और भारे सस्ते में लेलोडे रस्ते में विचू तरिकारे मानन की लड़ती हूँ ओ मैं तो मानन की लड़ती हूँ लगों जैसे फुलवारी सस्ती में लेलोडे में विचू तरिकारी वह गाड़ी चलाता है चर, भय मैं तुझे बताते हूँ ठर लुच्या लभं रजमाश कहीं का गाड़ी नी चलानी आती तो जा जाके घोडा-गाडी चला घोडा-गाड़ी मुए ने सारे कप्डे भीगा लिए विमसेन अरे विमसेन कहा है वो लोग घुमने गए है मा तुम देशा प्रेम कुम आ गए अच्छा हो गया मगर यह समय इच्छा निकालो नहीं तो यह सब मेरी जान ने लेंगे मुझे अपने साथ गाउन है चलो मैं यहां एक पल भी नहीं रहना चाती मा तुम कहीं भी रहो जब तक भावी नहीं मिल जाती और तुम भावी के पाउं चुकर माफी नहीं मांगती तब तक तुम्हारे पापों का पाश्चित नहीं हो सकता क्या कहा मैं अपनी बाव के पाउं पढ़ोंगी वो तुम्हारे नसीब में कहा है मा भावी जैसे महान नारी के पाउं चुने के लिए बहुत बड़ा नसीब चाहिए पेटा सुनो तौ माफ कीजेगा मैंने जान बुचकर ऐसा नहीं किया गाड़ी में बैचके ने अपने आपको क्या केमजने लगते हैं आप अमीर होंगे तो अपने घर के क्या हम गरीब रस्ते पर मिनी चलते बॉसी तू चुपकर बॉसी इतने बड़े आदमी गाड़े योकर तुमसे मापी मांग रहे है अब तो चुपो जा सॉरी सर्थ शिस गुट अट बड़ेजी भी बोलते हो हम दोनों सुबह मॉसी के साथ भाजी बेचते हैं और रात को नाइट स्कूल में पढ़ने जाते हैं करेगा क्यों नहीं जरूर करेगा लेकिन 20-30 की नहीं पूरे सौ रुपय लेगा हम देर सौ देंगे देर सौ चलो ममी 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 बया को नौकरी मन गई अच्छा आरे कैसे नहीं मिलती चिकुने भी भॉंग रेजी मारी के साथ के बोलती ही बंड हो गई ममी तो एक सौ कहा था लेकिन साथ देर सौ दिने के लिए राजी हो गई ममी अरे फेची नौकरी मिल गई ममी मुझे बहुत बड़ी पैक्टर में नौकरी मिल गई और मैनेजर साब भी बहुत अच्छा आदमी है अरे हां मौसी वह अपने बॉस का ड्रावर है शंकर उसने तुम्हे पैकेट दिया है वह चल अपका वह तो क्या देजा है यह क्या चपन यह तो मेरी है हां मौसी वह सुबा गुस्साओकर पने उस पर पैकी थी न उससे समाल कर रखी और आज ही वापिस कर दी सलाम साब मुझत क लौत सर ऐब का पर्स क्या नाम है तुमारा सुर इकर नाम चिकु रहा चिकु जी अंगुर क्यो नहीं आंगुर खटे भी होते थे नेकिन चिकु को भी खटता नहीं होता यह लो नहीं, सर मैं भीक नहीं लेता दोलो का मतलब एकिया से राइड राइड इमानदार मालूम हो तो वरी गुड ए सतरंगी का चपल वापस कर दी हाँ कब तो अमारे लिए कुछ कहा होगा याजा अपना काम कर अरे काम तो हम रोजी करते हैं राम राम भाजे अरे मामा जी आप यहाँ है आपकल मैं यहीं काम करता हूँ मामा जी बुरी बार मुसमान निकालिए भाज सब जिन्दा है जिन्दा है कहा है यह नहीं मालूम है लेकिन जिन्दा ज़रूर है वेवे ट्राक पर उनके कुट्टे जिन्स बॉन की लाश मिली गाज बहाज साब की नहीं ऐसा लगता है कुट्य ना इपनी जाम पर खेलकर भाज को बचा लिया अब तो से नहीं काई की मकसद है मामा जी अपने भाई भावी और उनके बच्चों की तलाश करना भगवान जूट न बुलवाए भाजे बहु और बच्चों को मैंने भी बहुत तलाश किया छे मैने तक आसपास के 36 गाउं के चकर लगा है मगर उनका कहीं पता नहीं चला अपनी जेब से पैसा खरश करके अरे भांजी क्या हुआ खिसा साथ भांजे साथ इनकी छुट्टी लेकर गाउं जा रहा था भांजे पूरे मैने भड़ की तंखा जेब में थी पूरी की पूरी साफ हो गई अब तो दस-बीज भी बागी ने रहे उसकी चिंदा मत करा मामा जी 50 रुपया चलेगा चलेगा अरे क्या भांजे गवरेगा साफ यह अगली पक्का 420 है क्या सोने की जगह पीतल के जैवर रखकर लोगों को लुटता रहता है अजय करेश्य का बच्चा आप तिरी अस्रियत मेरे सामने होगे मुझे सब कोई बता दिया हो था तुने भाई साथ को पीतल के नकली जबार दिया था मेरी परबादी का करण तुछ अबार हश्ट आज ममी खीर बना रही है, खीर? इसका मतलब आज डाड़ी का जनम दिने, लेकिन अब डाड़ी तो इस दिनिया में, ए चीकू, क्यों ऐसी बात मुझे निकालता है, बुसकता है वो जिन्दा हुने, इतनी अच्छी तक तेर नहीं है मेरी सत्रंगी, लो, कर लो बाता, अरे सत्रंगी के 32 दांत है, जो मुझे निकल जाए, पत्थर की लकीर समझो हाँ मामी, मुझे पैसे दूने मेब बिकारियो को दूनी मामी, मुझे दूने मुझे यहाँ कि ये लो किया बात है अज भाई सब का जनम दिन है ना कमाल है भाई का जनम दिन और सिर्फ एक डिबा पेड़ों का आज तो सारी सेक्री में मिखाई बादनी चाहिए शंकर अरे ओ शंकर शंकर नहीं यह सकते हो मिखाई लेकर का यकाई तो कव में पाई 70 और बाजार से मिखाई लेगा आरे दूर करेट क्शकर अरे साफ। रुपया लेकर भाग सो नहीं जाए गया है भाग जाओंगा पाथ सो लेकर रापस आउंगा मिठाई लेकर वहाँ बहुत भी होगा है कोई शिखार आतनी लगा है आके पमाल का बाटते है जा इधर पैसे नहीं यह पैसे से जी के मैंने दूंगा चोड़ दो पूरे पांच तो आला पागल लगता है ला हमर बैचिका आड़рах आड़ आड़ कितने अच्छा बाबा थेंक यू लडू लेया वेरी गुड शंकर को जाद लेजा और फैक्टरी के वरकरों में बांदो यस सर्थ जाओ शंकर गुड या तही के दे टूंद लो अर्य गया? वे अपने मैंजर स्थाभ है न में नके बड़े बाइब हाए यह हाके बाला री हो में कि आणर एबा खाल और बाबा, आज हमारे पिता जी का भी जनम दिन है, भाने खीर बनाई है, मैं हमें क्या आता हूँ अरे खाई मत करा, हम सबको लड़ू बाटत भाई, तौहर मुझ में तहा है, भात में बिचा ही ले भाई लो बाबा लो लो बाबा बाबा क्यों हुआ बाबा तो इसमें घबरानी के क्या बात है, मैं तुम दोनों को वही गाना सिखाती है, जो हम हमेशा गाया करते थे एक फूल और एक मोती से खुथे नपोई हाम हमें बनाया इश्वर ने इत दूजे का थिंगार के दोते शुरू हुआ शुरू हुआ, शुरू हुआ, शुरू हुआ दंतार दोते शुरू हुआ, शुरू हुआ, शुरू हुआ, शुरू हुआ दंतार जिन्मी भी है थोड़, परात भी है छोड़ी प्लैसे ही सुख और दुख की है जोड़ी जिन्मी भी है थोड़, परात भी है थोड़ी पैसे ही सुख और दुख की है जोड़ी सुख और दुख दोनों का है इस जीवत पर अधिका हमें बनाया इश्वर में इक तुझे का सिंदार के धोते शुरू हुआ शुरू हुआ शुरू हुआ जन्तार दोते शुरू हुआ शुरू हुआ शुरू हुआ जन्तार शुरू हुआ जन्तार जीवन का मोज़ दौन पदे है पढ़ें संभालें दोनों आखोंने की भने हैं उजालें काम दो से भी चल जाएं काम दो से भी चल जाएं अपनी दो बाहें साथ हमें बनाया इश्वर ने एक दूझे का तिंगार के दो से शुरू हुआ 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 शुरू इसका मतलब यह हुआ, कि जब अरजुन के मन में अश्यांती हुई आगे बोलो न, दिवी, तो भगवान, श्री कृष्णन, तुम बैठो, मैं देखती हुई, अरे आती हुँ बाबा, सबर तो करो, अरे, यह कौन है, बाबा है, जाड़ी के निदी जान देने वाले थे, क्यामने उने उने बचा लिया, अरे, देख क्या हुआ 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 मुझे के मालूम कौन है, दिवी, श्री को करता है, बाबा है, तो बाबा होंगे, लेकिन हालत बहुत खराब है, बदन आख सी तरह तफ़ा है, बाबा, लो कर लो बाता, अरे भाई, तुम क्यों चलिया है, यह बच्छी कहीं से अगर किसे बिमार को उठा लाए, तो क्या सा मालूम ही, आज पूजा में आयशा गाते, गाते गीत के बहुत भूल गई, तो बाबा में आद देरा दिया, और फिर साथ सब गाने लगे, और गाड़ी के ने से जान देने के लिए भागे, हमने उने बचा लिया, और पिर कुछ का कुछ बोलने लगे, क्या बोजने लगे मैंने खून किया है, मैं खूनी हूँ, मैंने, मैंने सबको दुखा दिया, मुझे बचाने में, कुछा मर गया, मैं मर जाता तो अच्छा हूता, मैं काहर हूँ, बुज दिल हूँ बच्छा हूँ दोक्टर जल देखिए देखिए यह वह है यह वह है मेरे पती है क्या वह देखिए देखिए क्या हो डोक्टर साब इनके दिमाग पर गहरा असर हुआ है और यहां के ब्रेयन इस्पेसिलिस्ट दाक्टर मेहता दिखाना चाहिए वरना इनकी जान को खत्रा भी हो सकता है मामी मैं डोक्टर माइका घुजारता हूँ अच्छा तो बड़े मालिक के लिए मैं उनके पास दवा लेना गयता अच्छा तो चल मेरे साफ जात रंगी मैं हो देखिए अरे देखा इन्नों की मैं बोला ना डाक्टर साब नहीं मिलेंगे जाओ मगर मेरी पते की तविए बहुत खराब है मैं क्या करेंगा डाक्टर साब कि अदर भी जाता ना रात को तो पूरा 300 रुपया लेता है हाँ और 10 रुपया मेरा जगाने का 310 310 हाँ हाँ पूरा 310 खिसे में पैसा नहीं है और चले आते हैं आज दिराग्टर साब को जगाने के लिए तरम शाला समझ रखा है चलो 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 ममी मेरे साथ हमारे मैनेजर साथ बहुत अच्छा दूए वह कभी इंकार नहीं करेंगे मैंने सबका ठेगा ले रखा है ले भाई ले अरे चीकु तू आप यह मेरी मा है और ममी यह सेख जी इस गर के मालिक नमस्ति नमस्ति ममी मैं अभी मैनेजर साथ मिल के आता हूँ क्या बात है शेख जी शेकु के पिता बहुत बीमार है और डॉक्टर तीन सो रुपे लिए बगर चलने को तयार नहीं तो तीन सो दो जो मेरे पास तीन सो रुपे होते तुम नहीं यहां क्यों आती वावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावा तो किसी पिखारी कुछ में हो सकता है जीना ममा साब उपर वाले के हाथ में है दाक्र बाक्टर से कुछ नहीं होता जिसको जीना होता है जी जाता है जिसको मरना होता है मर जाता है संजी अगर तुम्हारे पती की जिंदगी बाकी है विया भागन स्वागन बनी है, इस नाम में सिंदूर बरा गया है, जो इस सिंदूर को फिर से पोच देना चाहते हैं, ऐसा नहीं होगा, हर्गिस नहीं होगा, मेरे आमर और आशा फिर से, फिर से आनास नहीं बनेगी, कभी नहीं बनेगी मुझे बाहर जाना है, स्टेट लोग लिया, जोग्र साहब, यह रहे है आपके तीन सु रुपे, और दस रुपे आपकी नौकर की फीस, मैं बाद में दूंगी, इस वक्त है नहीं मेरे पास, नौकर की फीस, जी हाँ, इसी शर्ट पे तो इसमें जगाया है आपको, क्योरे प मुझे अफसोस है, इस वक्त मैं एक बहुत सीरियस केज देखनी जा रहा हूँ लेकिन डॉक्टर साहब, मैं पहले भी यहाँ आ चुकी हूँ, इसमें आपके लिए तीन सु रुपे मांगी थे, मैं तीन सु रुपे ले आई हूँ पीस का सवाल नहीं, एक बहुत बड़े आदमी की जिन्दगी का सवाल हूँ और उस बहुत बड़े आदमी से आपको बहुत साय रुप्या भी मिले दा लेकिन मैं पहले आपके पास आई हूँ, यह मेरी सुखक का सवाल है डॉक्तर साहब आपको मेरे साथ चलना ही होगा अरे-अरे, यह क्या दाजगिर कर रही है पांडो, अच्छी बात है पहले मैं आपके पती को देखूँगा चलिए शुक्रिया माफ करना बहन, खलती मेरी थी अगर मेरे यहां पहुशने में जरा सी और देर हो जाती लेकिन तो बहुत बढ़ा अर्फ हो सकता है लेकिन अप तो कोई खत्रह नहीं न यह कहना बहुत मुश्किल है इस वक्त रात के ग्यारा बजे हैं सुबा च्छे बजे तक इने रोश आजानी चाहिए वरना डॉक्टर साथ जोक्तर सर्फ दवा देसता है बहन शापा वो देता है लेट सोब पर देशने पर देशने लेट से खजी देशने लेशने किन वरना क्यावाजी चुट तो वो चुट यवाँ बखियो के चुट चुट नह चुट वह चुट चिको, वह जो हुआ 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 Satu À अमर, आशा, देखो, अपने बच्चे को देखो, यहां, आशा मैं, मैं आमर हूँ डड़ी डड़ी, डड़ी मैं आशा, डड़ी आमर, आशा, लड़े बच्चे नहीं, ले चुगा खत्रा तल गया अब गरब्राने की कोई बात नहीं बेहन आशा, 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 क्या नाम है मैनेजर का? नाम? नाम शायद शर्मा, शर्मा, हाँ प्रेम कुमार शर्मा प्रेम? यह भाए, यह पेपरोड उठाकर मैंने सर्ची के सर पर मारा था इस्पेटर साथ, यह बिलकुल जूप हो रहे है यह डैडी को अपने पिता समान मानते थे उनकी इज़त करते थे, जिरह पूछी, बिला वजय पेपर वेट उठाकि इनने डैडी के सर पर क्यों मारा? इसका जवाब मैं आदालत में दूँगा तुम्हारे पास इसका कोई जवाब नहीं है तुम अब भी जूट बोल रहे हो और आदालत में भी जूट बोलोगे गरम पानी लाने जलती सॉरी मेडम देखो प्रेव, अगर डैडी को कुछ हो गया ना तो यह जूट बहुत लेंगा पड़ेगा मेडम ठीक है तुम अगर तुम किसी को श्रीड करने की कोशिश कर रहे हो तो साफ साफ बता दो जी नहीं, बिल्कुल नहीं इनके और भी कोई आदमी है जो रात को शेट साहब से मिला हो जी साहब, हमों मिले रहे काव में हमारे दादा की तबित भाव खड़ाब रही उकर इलाज के वास्ते हम सेज़ जी से तीन सुर्वा मांगे के आए रहे सेज़ जी नहीं को वो फिटकार दी कि चैशीन हम आय थे वो इसी हम चले गए तुम्हें यहां से जाते वग्त तो पोई मिला था यहां साहिब मिलींग रहा एकठो जनानी रही और उकर साथ एक फोकरा रहा तरवाजञें के पास मिलीं रहा साहिब अंधिर भूप रहा जाने कौन हो, वो आरत कौन हो से वो आरत मैंटी इंस्पेकर सहाब यह पाप मुझे से हुआ है मेरे पती की तदियत बहुत खराब थी, डॉक्टर महता तीन सो रुपए मांग रहे थे मैंने सेट जी से रुपए मांगे, तो उन्हें ने इंकार कर दिया मैंने घुस्से में आकर उनके सब्सक्राइब बात उल्टी है, इंस्पेटर सहाब, मेरे देवर मुझे बचाने के लिए, मेरा जुर्म अपने सर में रहे सेट जी के हाथ में तीन सो रुपए थे, जो उन्हें ने शंकर को देने के लिए निकाले थे मैंने वो तीन सो रुपए लेकर डॉक्र महता को देगा बाभी जी, अब छूट क्यों बोल रही है भाया चाचा जी भाया, भाभी क्यों रोग लो, नहीं तो अनर्थ हो जाएगा कोई अनर्थ नहीं होगा प्रेम साब ठीक होजाएगा आज बुच्णे हों मिले हैं, तो सेट जी कभी बाल बांका नहीं होगा अगर भाभान ने चाहा तो उन्हीं भी होजाएगा हमें होश आगया डैडी इंस्पेक्टर सहाब इस केस में ना तो ये लड़का मुझरिम है और ना ही इसकी भावी डाक्टर सहाब, अगर आप दोनों को मुझदत महमानों की तरह रहना यहाँ अगर आपको डाक्टर या पुलिस इंस्पेक्टर की ऐसी के से रहना है तो फिर मैं मा भी चाहता, समझ गये ना आप समझ गये जाओ वेटी, बाव अरे सत्रंगी, तू कहा जा रही है तूने तो कहा था, देदी मुझे छोड़के ना जाना मैं तो नहीं जा रही है, लेकिन तुझे विदा जरूर करूंगी विदा? शंकर के साथ ये तप्ड़ तक्कर वरावर के ओगी, हम लड़की वाले इनै, लड़के वाले विया ये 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 ये